हिसार के बीजेपी सांसर भरजेंदर सिंग में करोना के संधिक दिलक्षन पाई गए हैं जिसके बाद सांसर ने करोना टेस्ट करवाया है और अभी इसकी रिपोर्ट का इंतजार है टेस्ट करवाने के बाद सांसर ने खुद को होम क्वारेटाइन कर लिया है इस सबंदी सांसर ने खुद वीडियो को जारी करके इसकी जानकरी दी है वहीं सांसर ने कहा कि करोना अभी खतम नहीं हुआ है अगले कई महीने और जादा चलेगा साथ ही उन्होंने जनता से अपील की है कि मास्क पहने और सोशल डिस्टेंसिंग का पूरा दियान रखे मैं आपको सूचित करना चाहता हूँ कि पिछले दो दिन से मेरी तवियत कुछ खराब है बुखार है और आज ही कोरोना का टेस्ट किया गया है जिसका नतीजा कल शाम तक या परसों दुभेर तक आ जाएगा तो इस नाते मैं आपको सूचित करना चाहूँगा कि मैं अगले कुछ दिन सारजनिक तौर पे या निजी तौर पे आप लोगों से मिलने में असमर्थ रहूँगा ये आपके स्वास्त के लिए अच्छा है और मेरे स्वास्त के लिए भी और जैसा मैंने आप लोगों से जो मैं पिछले कुछ दिनों में आप से मिला हूँ कई भाहियों से मैंने तब भी कहा कि लोगों को ऐसा प्रतीत होता है कि जैसे करोना की महामारी जो है वो खतम हो गई है या जो उसकी उसका फैलाव है वो रुख गया है ऐसा कुछ नहीं है ये एक लंबी जद्धो जहद है जो अभी कई महीने कम से कम चलने वाली है तो मेरा आप से नुरोध है कि जब तक अती हनेवारिय ना हो कृपया करके अपने घर में रहें सोशल डिस्टंसिंग का पालन करें मास्क का इस्तमाल करें और समय समय पर अपने हाथ साबून से दोते रहें धन्यवाज़ कर दो